आईपीएल 2024 के लिए नीलामी हाल ही में दिसंबर 2023 में आयोजित की गई थी। Sunrisers Hyderabad ने दो बेहद प्रतिभाशाली ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटरों Travis हेड और पैट Cummins को खरीदा। आगामी आईपीएल 2024 के लिए SRH द्वारा Travis को 6 करोड़ 80 लाख रुपए और Cummins को साढ़े बीस करोड़ रुपए में खरीदा गया। ऑस्ट्रेलियाई cricketer David Warner Hyderabad में अपने साथियों के चयन की खबर से खुश होकर उन्हें सोशल मीडिया पर बधाई देना चाहते थे। जब उन्होंने इसे Instagram और X पर पोस्ट करने की कोशिश की तो उन्हें पता चला कि उन्हें ब्लॉक कर दिया गया है। उन्हें जो संदेश मिला वो ये था कि SRH ने उन्हें ब्लॉक कर दिया है। आश्चर्यजनक। इसके बाद Warner ने सोशल मीडिया पर SRH द्वारा ब्लॉक किए जाने के स्क्रीनशॉट साझा किए। निराशाजनक। Warner को पहले निराशा का सामना करना पड़ा था। पहले Warner ने न सिर्फ SRH की टीम का हिस्सा थे बल्कि वो कप्तान भी थे। उन्होंने सात साल तक SRH के लिए खेला था। Warner की कप्तानी में ही SRH ने 2016 में अपना पहला आईपीएल खिताब जीता था। 4000 से अधिक रनों के साथ Warner SRH के सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी हैं। समस्या 2021 में शुरू हुई जब उन्हें सीजन के बीच में कप्तानी से हटा दिया गया। Warner इसलिए निराश नहीं थे कि उन्हें कप्तानी से हटा दिया गया, बल्कि इसलिए निराश थे क्योंकि उन्हें कोई स्पष्टीकरण नहीं दिया गया। उन्हें अचानक कप्तानी से हटा दिया गया और यह दिल तोड़ने वाला था। बाद में 2022 आईपीएल नीलामी से पहले Warner को SRH द्वारा रिलीज कर दिया गया और उन्हें दिल्ली कैपिटल्स द्वारा खरीदा गया। 2022 से लेकर 2024 में भी Warner दिल्ली कैपिटल्स के लिए खेलेंगे। Warner ने कहा था, कारण समझना मुश्किल है, आप नहीं जानते कि कौन आपको चाहता है और कौन नहीं। कोई आपको रुकने को नहीं कहता। साथ ही मुझे पता है कि मेरे किसी भी सवाल का मुझे कभी कोई जवाब नहीं मिलेगा, इसलिए आगे बढ़ना बेहतर है। लेकिन ये चौंकाने वाली बात है कि SRH ने Warner को ब्लॉक कर दिया। आईपीएल नीलामी के दौरान खिलाड़ियों की काफी अदला-बदली होती है, लेकिन मुझे समझ में नहीं आ रहा कि SRH ने Warner को सोशल मीडिया पर ब्लॉक क्यों किया।